लेबलान के हिस्बुला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से दहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट ना खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाज शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है पैसर्ट रॉकेट से दहल गया इसराइल किरियाद में आईडिय फाइट पॉर्टर पर हमला नसरल्ला के कक्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वॉरियर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके हिस्बुल्ला फाइटर्स ने किये दिशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से हिस्बुल्ला ने आईडियप के सैन्ने ठिकाने को तभा करने का एनान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि हिस्बुल्ला के रॉकेट अटाक को मजबूती से जवाब दिया गया है ज्यादा तर रॉकेट को हवा में ही तभा कर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस बुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाइशी बस्कियों में भी भटे है हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुक्चान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोग लिवनान फ्रंट की जगा गजा में दिखने लगा है गजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी गजा सिटी रह रहकर आग की लप्तों में घिरती है चीप पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे है आसमान से बरस रही मिसाईले मौत बाट रही है हमास लडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो युद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भन नहीं असल लडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहराम बचा रहे हैं उसकी बस एक जलक देखिए सुरंग से दबेपाउं निकलते हैं हमास के बम स्कॉर्ट इसराइल की फोर्ट को करीब जाकर दहलाते हैं सिंवार के आत्म घाती हमलावर इस घातक और विद्वनसक हमले का तोड अब दक नेतन याहू कि सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबला करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लवा का पत्थरों से बनी इमारत में शरण लेकर बैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेस बैंक के हिब्रॉन में ये भिड़न कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लड़ाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेक जाइड टावर्स इलाके में हुई भीशन लड़ाई में आईडियफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से चिप गए टनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पड़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही इरान और हिजबुला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर कैबिनेट मंत्री और सैनने प्रमुक बैनी गैंट्स ने तो नेतनियाहू को ये वार्निंग भी दी है कि सुरंग में बैठे सिन्वार का सफाया लगभग ना मुमकिन है अगर नेतनियाहू सही युद ररनिंदी नही बना पार है तो ने सरेंडर कर देना चाहिए हमास चीट रर ने स्थर्ण अपरेशग नहीं है क्या है अंडर्ग्राउंड गाजा की हकीकत इसराइली हमलों से बचमे के लिए हमास ने पूरे गाजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते है हमास के इस नेटवर्क को गाजा मेट्रो या अंडरग्राउंड गाजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने यह अनुमान लगाया था कि पूरे गाजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हालकि आंकलन उस वक्त गलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को खोज निकाला हमास के इसी अंधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदक बना कर रखा गया है एक एक कर हमास लड़ा के बंदकों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेडा मचा हुआ है हाल ही में 6 बंदकों की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतनियाहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतनियाहू जहां बैकफुक पर है वहीं सिन्वार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिन्वार ने सभी सुरंगों के दर्वाजों को धमागे का श्ट्रगर बना दिया है अमाज के अंडरग्राउंड नेटवर्क एक अरब डॉलर से ज्यादा खर्च करके अप्ग्रेड किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाया गया है कि बाहर से चूते ही जोरदार दमाके होने लगते है जीपियस सिस्टम और रुबोट से उपरेट होने वाला ये सिस्टम मिसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है अमाज की सभी सुरंगे घाजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थाल है हमाज की रणनीती भी इलाके पर कबजा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिनवार की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुपसान पहुँचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर खुले आम घूंता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गलियों में घूंचुके सिनवार को आइडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमास की सुरंग जाल को भीटपाना भी आसान नहीं है आइडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास तरह से भी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनौती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक्त लगता है इसी फासले को हमास रड़ा के अपने हफ में इस्तिमाल करते है वार्जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रॉब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने इस्राइल पर साथ अक्तूबर को हमास की ओर से किये गए नरसंगार के आरोपों की घोशना की है इस्राइल में साथ अक्तूबर दोहजार तेज कुवे नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाइल हानिय, मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आप रादी का रूप तैकर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू योग की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yahya Senwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States. As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah, have led Hamas's efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim. America में Hamas की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है, लेकिन सूपर पावर, Hamas कमांडरों तक कभी पहुच पाएगा भी, फिलाल इसके कोई आसान नहीं दिख रहे हैं, Iran के समर्धन से Hamas फिर से ताकतवर बन चुका है, हम सपोर्ट ने भी हमास लड़ाकों में नई जान फूब दी है. I-DF को सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फ्रंट पर है, जहां असरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटवार शुरू कर चुकी है, अपने टॉप कमांडरों के खादमे से बौक लाए हिजबुला फाइटर, इसराइल में खुश कर बड़े हमले की प्लानिंग में है, उफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुला फाइटर गाजा की सुरंग में बेज बना कर, हम आज के साथ जॉइन्ट अटाइक को अन्जाम दे सकते हैं, इसका पता सीरिया बौर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है, यहां आइडियेफ ने बौर्डर पर घुसपैट कर रहे एक संदिक्त का खात्मा किया है, इसराइल की बाल के करीब कैई दिनों से काफी हलचल देखी जा रही है, आइडियेफ की वार्डिंग के बाद भी जब एक संदिक्त ने बाल पार करने की कोशिश की, तो उसे धेर कर दिया गया, इससे साफ हो गया है कि इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी एलर्ट मोड में रहना होगा, सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को दहला सकता है,